Hello students, welcome to all of you on this very bright, enterprising, honest and result ensuring platform of Science World and Shree Science Academy. Student, इसमें हम लोग पढ़ रहे हैं टिश्यू सिस्टम और इसमें हम लोग परमानेंट टिश्यू सिस्टम पढ़ना शुरू किए हैं। पैरेन्काइमा टिश्यू हो चुका है, कोलेनकाइमा भी हो चुका है। SCLERENCHYMA हमने पिछले क्लास में थोड़ा सा बात जरूर किया था, लेकिन हो नहीं पाया था, वो थोड़ा तबीयत ठीक नहीं थी हमारी। आज हम, जो कि ये बहुत इंपॉर्टेंट टिश्यू है, तो इसको डिस्कस करने चल रहे हैं। तो हम लोग शुरू करते हैं SCLERENCHYMA सेल्स। अब देखिए इसके, इसके पढ़ने की स्ट्रेटजी क्या होगी कि हम लोग SCLERENCHYMA सेल्स का जनरल फीचर पढ़ेंगे, इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इसके स्पेशल फीचर्स पढ़ेंगे, फिर हम लोग इसको टाइप पढ़ेंगे, डिफरेंट इसको टाइपिफाई किया जाता है, वहां से क्वेश्चन हमको मिलता है। देखिए इस तरह से इसको हम पढ़ेंगे। शुरू करते हैं हम लोग SCLERENCHYMA की जनरल फीचर्स। तो देखिए अगर जनरल फीचर्स की बात किया, बात अगर हम लोग करें तो जो जनरल फीचर्स हैं या कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं, तो देखिए इसमें क्या समझना है हमको कि जो सेल्स होती हैं ये mostly elongated, thick walled, lignified और डेड सेल्स होती है। चार पॉइंट याद रखना चाहिए। पहली बात क्या है, mostly elongated, elongated, thick walled, lignified, lignified and dead cells होती है, डेड सेल्स। लेकिन एक बात याद रखिए कि जब ये सेल्स फॉर्म होती हैं, जब ये सेल्स प्रोड्यूस होती हैं, बनती हैं, तो बनते समय ध्यान दीजिए सेल्स होती हैं लिविंग होती हैं। एक बात याद रखिएगा, सेल्स जो होती हैं लिविंग होती हैं। आगे चल के ये जब लिग्निफिकेशन होता है, जब इसमें सेकेंडरी डिपोजिशन हो जाता है, ध्यान दीजिए थोड़ा सा इस वर्ड को समझिएगा जरा सा। मान लीजिए मैं कहूं आपसे कि ये मान लीजिए कि थोड़ा सा आप फिगर ऐसे दिखाएं, अगर मान लीजिए सेल है, सपोज करिए ये सेल है, तो जो प्राइमरी, ये प्राइमरी सेल वॉल है, तो जब तक ये प्राइमरी सेल वॉल होती है, जब तक इसमें लिग्निफिकेशन नहीं होता है तब तक ये लिविंग होती है। ध्यान दीजिएगा, जिसको हम लोग डेड सेल कह रहे हैं तो मैच्योर कंडीशन में उसको हम डेड कह रहे हैं।
At the time of formation ये भी क्या होती हैं, ये भी खाली इसमें भी प्राइमरी सेलुलोजिक सेल वॉल होती है, इनका फंक्शनल या लिविंग प्रोटोप्लाज्म होता है, लिविंग सेल्स होती हैं, ठीक है ना। लेकिन बाद में जब इनका सेकेंडरी डिपोजिशन होता है, ध्यान दीजिएगा, यानी कि इसके अंदर यहाँ क्या होता है, यहाँ पर लिग्निन, यहाँ पर लिग्निन का डिपोजिशन हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। और याद रखिए यहाँ पर ये सेकेंडरी वाल भी है, ये जो मैं अब रेड से बना रहा हूँ कौन सी वाल है, ये सेकेंडरी वाल है ये, यानी कि अब तक हम जो पढ़े थे उसमें खाली प्राइमरी वाल हुआ करती थी, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सेकेंडरी वाल भी है, तो यहाँ पे ये सेकेंडरी थिकनिंग है, ये सेकेंडरी वाल है। तो यहाँ पर क्या है, ये जो हम रेड से बनाया वो क्या है, ये है, ये है लिग्निफाइड, लिग्निफाइड ये सेकेंडरी वाल है, सेकेंडरी सेल वाल है ये, है ना। यानी यहाँ पे सेकेंडरी थिकनिंग होती है, सेकेंडरी वाल होती है, और जब ये लिग्निफाइड हो गई तब जाके डेड हो गई, अब ये हो जाएगी डेड, ठीक ना। ये ध्यान देना है आपको। हमने दिखाने के लिए सेल को ऐसे ओवल दिखाया है, ये सेल ओवल होती नहीं है, इलांगेटेड सेल्स होती हैं, टेपरिंग एंड वाली होती हैं। ये बात जरा ध्यान दीजिएगा, हमने दिखाने के लिए खाली वैसे इसका ओवल शेप बनाया, अदरवाइज तो ये इलांगेटेड सेल्स होती हैं विथ टेपरिंग एंड, और उनका ल्यूमेन जो होता है नैरो होता है, और नैरो जो होता है इसी लिग्निफिकेशन की वजह से होता है, ठीक है ना। तो अगला, अगर, अगर मैं अगला पॉइंट लिखना चाहूँ इसमें क्या लिखूंगा, तो अगला पॉइंट है क्या है कि these are, these, these are elongated, elongated cells. ये लाइन इंपॉर्टेंट है, विथ टेपरिंग मतलब नुकीला, अभी मैं फिगर दिखा रहा हूं, tapering ends with narrow lumen, इनका ल्यूमेन जो खोखला भाग है वो नैरो होता है, विथ नैरो ल्यूमेन। जरा इस बात को हम समझते हैं, देखिए ये है, ये बात ऐसे है कि इस तरह से देखिए जैसा ये इस तरह से ये नुकीले एंड वाली ये सेल्स होती हैं, ये, ये इनकी शेप हुई है ना। देखिए टेपरिंग मतलब होता है नुकीला एंड होता है, और जो बीच का जो भाग है ना, खोखला भाग, इसी को ल्यूमेन कहा जाता है, ये ल्यूमेन है। फिर क्या कह रहे हैं, विथ नैरो टेपरिंग एंड आप बता रहे हैं, और कह रहे हैं विथ नैरो ल्यूमेन, ल्यूमेन का संकरा होता है, पतला होता है। तो क्यों ल्यूमेन इनका नैरो होता है, जरा ध्यान दीजिएगा। अभी कहा गया था ना कि इसमें सेकेंडरी थिकनिंग होती है लिग्निन की, तब अगर मैं यहाँ पे, यहाँ से अगर मैं, अगर मैं यहाँ पे लिग्निन का डिपोजिशन अगर करा दूं, देखिए जैसा, तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे ये डिपॉजिट होता चला जाएगा वैसे वैसे क्या हो जाएगा, आप देख रहे हैं कि इसकी जो, जो खोखला भाग है वो नैरो संकरा होता चला जाएगा। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये, ये लिग्निन के डिपाइशन के साथ देखिए और, और डिपाइशन करा दें तो आप देख रहे हैं और ल्यूमेन इसका नैरो हो जाएगा। देखिए ऐसे ऐसे डिपाइशन होता चला जाएगा और ये मोर एंड मोर नैरो होता चला जाएगा। तो इस तरह जो हमने रेड जो हम दिखा रहे हैं क्या है, ये लिग्निन का डिपोजिशन है और इस तरह से ल्यूमेन जो होता है नैरो होता चला जाता है। देखिए एनाटमी जब भी आप पढ़िए, हालाँकि फिगर का इंपॉर्टेंस हर जगह है, लेकिन एनाटमी में कुछ ज़्यादा ही है। एनाटमी में भाई सही सही बात है कि हमारे पास अगर सेक्शन हो, हमारे पास अगर माइक्रोस्कोप हो, हम स्लाइड हो लगा के देख सकें तो बड़ी अच्छी बात है, वो तो है नहीं। आपके पास क्या है, पेन है, कॉपी है और बुक्स हैं। हमारे पास यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पास ही बोर्ड है और क्या हमारे पास है। तो इस तरह से हमारे पास वो स्लाइड और माइक्रोस्कोप तो है नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, इसी को देखने की कोशिश करेंगे, इमेजिन करेंगे, फिगर पे आप ज़्यादा फोकस करेंगे। यही, यही आपकी सेल है यहाँ पर। हालाँकि SCLERENCHYMA::FIBRES है, ये स्टोन सेल नहीं है, लेकिन फाइबर है ये, ठीक, इतनी बात याद रखेंगे। तो इतना इसका क्या होता है, जनरल फीचर होता है। तो मेन पॉइंट याद रखना है क्या, कि मोस्टली इलांगेटेड सेल्स होती हैं, ठीक, थिक वाल्ड होती हैं। थिकनिंग किसकी होती है, तो लिग्निन की होती है, याद रखिएगा। और उसके बाद से थिकनिंग यानी कि जो, जो यहाँ से यहाँ पे सेकेंडरी वाल बन जाती है लिग्निन की, और इनका जो ल्यूमेन जो होता है वो नैरो या संकरा होता चला जाता है। टेपरिंग एंड वाली, देखिए क्या है इसका, ये टेपरिंग एंड है, यह है टेपरिंग मतलब नुकीला, ये टेपरिंग, टेपरिंग एंड इसका ये है। तो ये सब जनरल फीचर्स हो गए किसकी, SCLERENCHYMA सेल की हो गई, ठीक है ना। मतलब ये मोस्टली इलांगेटेड होती हैं, थिक वाल्ड होती हैं, लिग्निफाइड होती हैं, डेड होती हैं और टेपरिंग एंड वाली होती हैं। ये बात हमको याद रहना चाहिए। अब इसको देखिए हम क्लासीफाई करने चल रहे हैं, तो अब इनको इनकी स्ट्रक्चर के बेसिस पे हम इसको क्लासीफाई करेंगे इन टाइप्स ऑफ SCLERENCHYMA सेल्स। यानी अगर हम टाइप की बात करें, टाइप्स ऑफ SCLERENCHYMA, तो अगर टाइप की बात करेंगे तो टाइप इसका दो मिलेगा। एक मिलेगा स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर, स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर, और दूसरा हमको मिलेगा, दूसरा मिल जाएगा यहां पर स्क्लेरिड्स, स्क्लेरिट्स या इसको हम कहते हैं स्क्लेरोटिक सेल्स, स्क्लेरोटिक सेल्स। तो दो तरह हो जाएंगे, SCLERENCHYMA फाइबर एक हो जाएगा और एक हो जाएगा स्क्लेरोटिक सेल्स। चलिए पहला वाला शुरू करते हैं, SCLERENCHYMA फाइबर की बात हम कर रहे हैं पहले। तो अगर हम फाइबर की बात अगर पहले करें तो फाइबर क्या, ध्यान दीजिएगा, फाइबर जो होते हैं याद रखिएगा ये कैसे होते हैं, ये इलांगेटेड होते हैं, ये जो होती हैं इलांगेटेड, इलांगेटेड सेल्स, सेल्स होती हैं, थिक वाल्ड होती हैं, वही सब बातें दोबारा रिपीट हो रही हैं, थिक वाल्ड है ना, lignified dead cells, dead cells with narrow lumen, with narrow lumen होते हैं। और एक बात याद रखिएगा, एक आपने वर्ड पिट पढ़ा होगा, पिट अभी हम बता रहे हैं, आप जानते भी हैं पिट। यहाँ पे दोनों तरह के पिट होते हैं, सिंपल पिट्स भी होते हैं और बार्डर्ड पिट। ये लाइन जरा से इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, दोनों तरह की पिट्स होती हैं। मैं यहां लिख रहा हूं both the, both the simple and bordered pit, bordered pits may be present, may be present. तो इतनी बात आप फाइबर के बारे में याद रखिए। तो फाइबर कैसे हैं, तो आप क्या कर रहे हैं, इलांगेटेड लंबी लंबी सेल्स होती हैं, थिक वाल होती है, लिग्निफाइड होती हैं, डेड होती हैं और नैरो ल्यूमेन होता है। टेपरिंग एंड भी वर्ड इसमें डाल लीजिएगा, टेपरिंग एंड, यहाँ पर टेपरिंग एंड भी होगा जो हमने पहले लिखा था, टेपरिंग, टेपरिंग एंड्स होते हैं और दोनों ही सिंपल और बार्डर दोनों पिट यहां पर पाए जाते हैं, ठीक है ना। अच्छा अब जरा देखिए, हम इन दोनों पिट को दिखाने चल रहे हैं। पिट को आप यूं समझ सकते हैं, पिट का मतलब आप यूं समझिए, पिट का मतलब एक तरह से समझिए कि अनथिकेंड या गड्ढा मान लीजिए, पिट मतलब गड्ढा होता भी है। तो आप यूं समझिए, जैसे मान लीजिए आप जिस फ्लोर पे बैठे हैं, जहां भी बैठे होंगे, मान लीजिए कहा जाए कि वहां पे मिट्टी डाल के और उसको ऊंचा करना है फ्लोर को, या मान लो सीमेंट डाल के ऊंचा करना हो, तो आप क्या करिए, जगह जगह वहां पे ऐसे इस सर्किल बना दीजिए और कह दीजिए मजदूर से कि यहाँ मिट्टी मत डालना, तो हो क्या जाएगा, बाकी जगह पे क्या हो जाएगा, वहां पे ऊंचा हो जाएगा, और जहां जहां मिट्टी या सीमेंट नहीं डाला गया होगा वहां पे गड्ढा बन जाएगा, वही पिट है। तो वही बात यहाँ पर है कि जब लिग्निफिकेशन होता है प्राइमरी सेलुलोजिक सेल वाल के ऊपर, मैं बना के दिखा रहा हूँ फिगर, तो थिकनिंग जब होती है, जब लिग्निफिकेशन हुई है, जब सेकेंडरी थिकनिंग होती है, तो कुछ जगहों पे वो सेकेंडरी थिकनिंग या तो बिल्कुल नहीं होती या बहुत कम होती है, तो वहां पे क्या होता है, गड्ढा बन जाता है, वहां पे लेस थिक जो वहां पर वाल रहते हैं उसी का नाम है पिट। देखिए मैं बना के दिखा रहा हूं आपको। मान लीजिए हम यहाँ पर ऐसे दिखाएं आपको कि सपोज करिए कि ये है, ये मान लीजिए हम यहाँ पे ये वाल दिखा रहे हैं, ये क्या है, ये हमारी प्राइमरी सेलुलोजिक वाल है, ये प्राइमरी सेलुलोजिक, प्राइमरी सेलुलोजिक ये सेल वाल है, ठीक है ना। अब इसी पर मैं क्या करूं, अच्छा देखिए पिट वर्ड बार बार आएगा, उसको समझ लेना है जरा हमको। अब यहां पर मान लीजिए थिकनिंग हो रही है, डिपोजिशन हो रहा है, तो जब यहाँ पे डिपोजिशन होगा तो मान लीजिए कि अब इस जगह पे डिपोजिशन हो रहा है, देखिए ऐसा यहाँ डिपोजिशन हुआ, ऐसे थोड़ा मोटा कर दें, ये डिपोजिशन यहाँ पे हो रहा है। मान लीजिए इस जगह पे डिपोजिशन यहाँ पे नहीं हुआ, अब यहाँ देखिए डिपोजिशन हो रहा है, है ना, आप ध्यान दे रहे होंगे, यहाँ डिपोजिशन मान लीजिए यहाँ पर हुआ, यहाँ देखिए डिपोजिशन नहीं हुआ है, ऐसा मान फिर यहाँ डिपोजिशन नहीं हुआ और यहाँ डिपोजिशन हो रहा है इस तरह से। तो ये देखिए जहां पे डिपोजिशन हुआ वहां पे थिकनिंग हो गई, जहां नहीं हुआ थोड़ा सा हम चौड़ा दिखाएं, दिखाने के लिए चौड़ा इतना चौड़ा होता नहीं है, तो ये बस समझिए कि यहाँ पर यहाँ डिपोजिशन हुआ और यहाँ पे नहीं हुआ, तो जहां पे डिपोजिशन नहीं हुआ ना वही क्या है, वही पिट है, वही पिट है, या बहुत हल्का कम डिपोजिशन हो जाएगा, पिट हो गया है। अब ये पिट देखिए, पिट दो प्रकार के होते हैं, पिट जो है टू टाइप्स के हैं। अब वो टू टाइप के क्या होंगे ध्यान दीजिएगा कि अगर मान लीजिए ये पिट है, इसमें ऐसे फ्लेयरिंग हो जाए, ऐसे यहाँ पे देखिए ऐसा ऐसे फ्लेयरिंग हो जाए, आर्चिंग बन जाए, ऐसा ओवर आर्चिंग हो जाए, और देखिए पिट का यहाँ पर ऐसे बॉर्डर बन जाए, ये बॉर्डर पिट होगा, और अगर फ्लैट रहेगा सिंपल पिट कहलाएगा, है ना। तो ये जो पिट है, ये जो पिट है कैसा है, देखिए यहाँ पर कोई बॉर्डर अलग से बना नहीं है, सिंपल पिट है, ए सिंपल पिट। और एक और देखिए यहाँ पर बॉर्डर फ्लेयरिंग हो गई तो हमारा हो गया बॉर्डर्ड पिट, ये हो गया बॉर्डर्ड पिट, ये बॉर्डर्ड पिट। तो पिट वर्ड देखिए बार बार आपको मिलेगा, याद हो गया होगा आपको कि हमने जो इस कलर से बनाया था ग्रीनिश कलर से, वो क्या था, प्राइमरी सेल वॉल थी। ये क्या था, ये सेकेंडरी थिकनिंग है, ये है क्या है, लिग्निफिकेशन है, यह है लिग्निफिकेशन, लिग्निन का डिपॉजिशन हो रहा है, इसी को हम सेकेंडरी थिकनिंग कह रहे हैं, सेकेंडरी थिकनिंग। तो जो सेकेंडरी थिकनिंग हो रही है, जो डिपाइशन लिग्निन का हो रहा है, तो डिपाइशन के समय कुछ जगहों पे या तो डिपाइशन बहुत ही कम होता है या फिर बिल्कुल नहीं होता है। तो जैसे हमने बिल्कुल नहीं किया है तो वहां पे एरिया क्या देखिए यहाँ पे थिन रह गई, तो इसी गड्ढा बन गया, उसी का नाम है पिट, इसी का नाम पिट है। अब ये पिट में अगर कोई बॉर्डर नहीं बना है अलग से तो सिंपल पिट कहलाएगा, और ये अगर फ्लेयरिंग हो गई, थोड़ा ओवर आर्च कर गया, बॉर्डर बना दिया, तो ये बॉर्डर पिट कहलाएगा। I hope कि मेरी बात आप समझ गए होंगे। पिट क्या होता है इसमें कोई डाउट अब आपको नहीं होगा। और पिट जो होते हैं सिंपली क्या है, पिट का मतलब गड्ढा होता है। गड्ढा कैसे बनेगा, तो अगर सेकेंडरी डिपोजिशन अगर होगा तो डिपोजिशन के समय कहीं पर डिपोजिशन मान लीजिए अगर बिल्कुल ना हो, देखिए हमने बिल्कुल नहीं किया है या कम हो, तो वहां पे जो गड्ढा बनेगा उसी का नाम है पिट। अगर कोई अगर फ्लैट हो, कोई अलग से बॉर्डर नहीं बन रहा है, फ्लेयरिंग नहीं हो रही है, तो सिंपल पिट है। और अगर फ्लेयरिंग हो गई, ओवर आर्चिंग हो गई, बॉर्डर बन गए, हम लोग यहाँ पर बॉर्डर पिट कहते हैं, ठीक है ना। तो फाइबर जो है याद रखिएगा उसमें दोनों तरह के पिट हो सकते हैं, सिंपल पिट पिट भी हो सकता है और बॉर्डर पिट भी हो सकता है, ठीक। तो फाइबर का यहाँ पर इतनी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। अब आगे देखिए क्या है, अगर हम फाइबर को फिर से क्लासिफाई करना चाहें तो ध्यान दीजिए, पहले अभी हमने SCLERENCHYMA सेल को क्लासिफाई किया है ना, दो तरह का। पहला क्या था, फाइबर, जैसे देखिए पहला था हम लोग का फाइबर, ये पहला हम लोग का फाइबर हो गया और दूसरा हम लोग का हो गया स्क्लेरिड्स। तो इस फाइबर के सारे जनरल इंफॉर्मेशन आपको हम बता दिए, ये सब होते हैं, लिख के आपको नोट टाइप पर मिल गया है। अब इस फाइबर को फिर दोबारा हम क्लासिफाई करने जा रहे हैं। अब इस फाइबर को क्लासिफाई करेंगे, फिर उसके बाद से फिर स्क्लेरिड्स को क्लासिफाई किया जाएगा। तब जरा क्लासिफाई करिए फाइबर को, या फाइबर के टाइप देखिए। तो types of fibre, types of fibre की बात किया जाए अगर, तो टाइप्स ऑफ पूरा बात करें तो स्क्लेरेनकाइमेटस फाइबर कह लीजिए, SCLERENChymatous, SCLERENChymatous fibre. तो अगर फाइबर की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, SCLERENChymatous फाइबर की बात करें तो आपको मैंने बताया था कि जब भी किसी को आप क्लासिफाई करते हैं, जब भी किसी को टाइपिफाई करते हैं, किसी भी स्ट्रक्चर को, किसी भी चीज को, तो उसका आपको बताना पड़ता है ग्राउंड, किस बेसिस पे आप कह रहे हैं। जैसे मान लीजिए कहा जाए कि फर्स्ट डिवीजन है, ये सेकंड डिवीजन है, ये थर्ड डिवीजन है, ये फेल है, ये डिस्टिंक्शन वाले हैं, तो कुछ तो बताना पड़ेगा ना। बताएंगे ना कि किस बेसिस पे आपने इस तरह से डिवीजन किया हुआ है। आप बताएंगे इतना परसेंट से कम पाए हैं इसलिए फेल हैं, इतना परसेंट पाए हैं इसलिए थर्ड है, इतना पाए हैं तो फर्स्ट है, ऐसे बोलेंगे आप ना। तो उसी तरह से जब भी क्लासिफिकेशन की बात होगी, जब भी टाइपिफिकेशन की बात होगी, तो आप तुरंत सोचिए कि what is the basis of classification, किस बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया जा रहा है। तो हम यहाँ पर पहली बार जो क्लासिफिकेशन करने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं on the basis of structure, है ना। तो हम जो टाइप करने जा रहे हैं on the basis of structure करने जा रहे हैं। स्ट्रक्चर के बेसिस पे हम क्लासिफाई करने जा रहे हैं on the basis of structure, on the basis of structure ये हम करने जा रहे हैं। और इस बेसिस पे इसके हम दो टाइप करेंगे, एक हमारा फॉर्म हो, एक हमारा टाइप हो जाएगा लिब्रीफॉर्म फाइबर और एक हम लोगों का हो जाएगा ट्रैकिडियल फाइबर। तो एक हमारा हो जाएगा, पहला हो जाएगा लिब्रीफॉर्म, लिब्रीफॉर्म फाइबर और दूसरा हमारा हो जाएगा ट्रैकिडियल फाइबर, ट्रैकिडियल फाइबर। अब देखिए जो लिब्रीफॉर्म फाइबर होगा, ये लिब्रीफॉर्म फाइबर, इसके बारे में याद रखिएगा, ये जो फाइबर्स होते हैं, तो अगर इन फाइबर की हम बात करें आपसे, तो ये जो फाइबर होते हैं याद रखिए, ये सब जो होते हैं वो थिक वाल्ड इलांगेटेड फाइबर होते हैं, thick walled lignified elongated fibre होते हैं। और यहाँ का जो ल्यूमेन होता है वो कंपैरेटिवली नैरो होता है और पिट यहाँ पे सिंपल होता है। याद रखिएगा, ये चार पॉइंट याद रखिए। पहली बात क्या होता है जी, आपने क्या कहा कि पहले होते हैं इलांगेटेड, इलांगेटेड हैं। दूसरी बात क्या है, थिक वाल्ड है, थिक वाल्ड हैं। अगली बात है लिग्निफाइड हैं। अगली बात है डेड हैं, डेड हैं। अगली बात है नैरो ल्यूमेन है, इंपॉर्टेंट है ये। असल में यहां पर वाइडर ल्यूमेन होगा ट्रेकिडियल में, यहां पर नैरो, नैरो ल्यूमेन है।
और अगली बात है कि यहाँ जो, जो पिट्स होते हैं सिंपल पिट होते हैं, विथ सिंपल पिट। इतनी बात आप याद रखिए, विथ सिंपल पिट। और पाए कहाँ जाएंगे, ध्यान दीजिएगा, ये पाए जाते हैं कहाँ पे, फ्लोएम में पाए जाते हैं और पेरिसाइकिल में पाए जाते हैं। तो कहाँ पाए जाते हैं ये वर्ड भी इंपॉर्टेंट है, हम देख लेते हैं जरा सा कि पाए कहाँ जाएंगे। तो फाउंड, फाउंड इन कहाँ कहाँ, फ्लोएम, फ्लोएम में पाए जाएंगे और पेरिसाइकिल में भी पाए जाएंगे, पेरिसाइकिल में। और पेरिसाइकिल में जो पाया जाता है ना, तो इनको जो है, जो फ्लोएम में फा-, पाए जाते हैं, आगे चल के इसको हम लोग, अ, बास्ट फाइबर भी कहेंगे, बास्ट फाइबर कहेंगे। और पेरिसाइकिल वाले फाइबर को हम लोग पेरीवैस्कुलर फाइबर भी कहते हैं, पेरीवैस्कुलर फाइबर भी इसको हम कहते हैं। और फ्लोएम फाइबर को हम लोग बास्ट फाइबर भी कहते हैं, बास्ट फाइबर। तो इतनी बात आप याद रखें कि जो लिब्रीफॉर्म फाइबर्स होते हैं, इनका क्या पता है आपने कि ये इलोंगेटेड होते हैं, थिक वाल्ड होते हैं, लिग्निफाइड होते हैं, डेड होते हैं, नैरो ल्यूमेन होता है और सिंपल पिट होता है, सिंपल पिट। ध्यान दीजिएगा, ये चीज इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जहां पर नैरो ल्यूमेन लिख रहे हैं ना, हम ट्रैकिडियल में क्या लिखेंगे, हम ट्रैकिडियल में वाइडर ल्यूमेन लिखेंगे। बाकी सारी बातें हम रिपीट करेंगे। इलांगेटेड ए भी हैं, इलांगेटेड ए भी हैं, हालांकि ये मोर इलांगेटेड हैं, ज्यादा लंबे लंबे हैं ये, ये हैं मोर इलांगेटेड। और असल में longest cell of plant kingdom यहीं से मिलती है, है ना। बोएमेरिया निविया में इसकी लंबाई लगभग 55, 55 सेंटीमीटर, आधे मीटर से भी अधिक होती है, जान लीजिए। तो क्या है लॉन्गेस्ट, अगर मैं अगर मेंशन कर दूं थोड़ा सा कि ये longest cell of plant kingdom होते हैं सब, थोड़ा कलर बदल के लिख दिया जाए कि ये longest cell of plant kingdom है। ये क्या है, ये, ये है longest cell, cell of plant kingdom है, प्लांट किंगडम की सबसे लंबी सेल, प्लांट किंगडम। और एग्जाम्पल के लिए अगर मैं लिखूं तो बोएमेरिया निविया में इसकी लंबाई लगभग 55 सेंटीमीटर होती है। प्लांट आपका है बोएमेरिया निविया, इसकी लेंथ कितनी है? 55 सेंटीमीटर लॉन्ग। कितनी लंबी देखिए, बहुत लंबी, आधे मीटर से ज्यादा लंबा है। तो longest cell of the plant kingdom होती है, याद रखिएगा। और बाकी इलांगेटेड ये भी हैं, ये, ये यहाँ हम लिखेंगे लेस इलांगेटेड होती है, यहाँ होती है मोर इलांगेटेड, यहाँ होती है लेस इलांगेटेड, ठीक है ना। थिक वाल्ड यहाँ भी है, थिक वाल्ड यहाँ पर भी है, लिग्निफाइड यहाँ भी है, लिग्निफाइड यहाँ भी लिखेंगे अभी, डेड यहाँ भी है, डेड यहाँ भी लिखेंगे, लेकिन यहाँ लिखेंगे नैरो ल्यूमेन लिखे हैं ना, तो यहाँ हम लिखेंगे, यहाँ, यहाँ क्या होता है, यहाँ होता है comparatively wider lumen, wider lumen होता है, और यहाँ सिंपल पिट है, यहाँ पे बॉर्डर्ड पिट होता है। तो चलिए साथ साथ यहाँ पे लिख दें ताकि हमको चीजें याद रहें। तो थोड़ा सा हमको स्पेस ज़्यादा चाहिए, तो मैं इसको थोड़ा सा ऐसे तिरछा करके और स्पेस बनाता हूँ। देखिए ऐसे यहाँ बना लिया मैंने स्पेस। तो आपने क्या कहा, लिब्रीफॉर्म फाइबर, और ये कौन से फाइबर हैं, ट्रैकिडियल फाइबर, ये ट्रैकिडियल फाइबर है, ठीक। इनके बारे में अगर लिखा जाए, क्या इंफॉर्मेशन इनके बारे में हम जानते हैं, देखिए जाए ऐसा इनकी इंफॉर्मेशन है, तमाम चीजें कॉमन है। जैसे ये मोर इलांगेटेड क्या होती है, लेस इलांगेटेड, ये होती है लेस इलांगेटेड, ये है लेस इलांगेटेड, ठीक है ना। बाकी थिक वाल्ड ए भी है, थिक वाल्ड ए भी है, कॉमन मिल गया, थिक वाल्ड वाल्ड हो गया। लिग्निफाइड ए भी है, लिग्निफाइड ए भी है, लिग्निफाइड। लेकिन डिफरेंस क्या है देखिए, डेड ए भी है, डेड ए भी है, ध्यान दीजिएगा, ए भी डेड, ए भी डेड, कॉमन फिगर मिल रहा है, फीचर मिल रहा है। यहाँ क्या है, नैरो ल्यूमेन, और यहाँ क्या कह रहे हैं, यहाँ पे कंपैरेटिवली और कंपैरेटिवली वाइडर ल्यूमेन यहाँ पर होता है, कंपैरेटिवली वाइडर ल्यूमेन, कंपैरेटिवली, ये सब पॉइंट आप याद रखेंगे। वाइडर, यहाँ चौड़ा होता है, वाइडर ल्यूमेन। और यहाँ पे क्या है, यहाँ सिंपल पिट लिख रहे हैं, यहाँ पर लिखेंगे बॉर्डर्ड पिट, इनके अंदर बॉर्डर्ड पिट होता है, बॉर्डर्ड पिट, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग आसानी से दिखा पाएँगे कि क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं दोनों में। आपने क्या कहा, यहाँ पर क्या था, मोर इलांगेटेड, देखिए मोर वर्ड है, यहाँ कह रहे हैं क्या है, ये लेस इलांगेटेड है। थिक वाल्ड तो वहाँ भी है, यहाँ भी है, लिग्निफाइड वहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, डेड यहाँ भी है, यहाँ भी है, लेकिन कंपैरेटिवली वाइडर देख रहे हैं यहाँ पर वाइडर, वाइडर ल्यूमेन है, यहाँ देख रहे हैं कि नैरो ल्यूमेन है। पिट में बड़ा अंतर है, यहाँ सिंपल पिट है, यहाँ कैसा है, यहाँ पर बॉर्डर्ड पिट है, ठीक है ना। और जो ट्रेकिडियल फाइबर होते हैं, ध्यान दीजिए असल में पाए कहाँ जाते हैं, इनके बारे में आप देखिए जाइलम में पाए जाते हैं, फाउंड इन जाइलम, ये जाइलम में पाए जाते हैं। ठीक, तो I hope कि आप आसानी से कंपेयर कर पाएंगे कि हमने क्या किया, हमने फाइबर SCLERENCHYMA फाइबर को ध्यान दिया, हमने क्लासिफाई किया है। इसका बेसिस क्या रहा है, on the basis of structure, दो फा-, दो टाइप में, लिवरीफॉर्म फाइबर और ट्रेकिडियल फाइबर। लिवरीफॉर्म फाइबर के सारे फीचर आपके सामने हैं और ट्रेकिडियल के सारे फीचर आपके सामने हैं। दोनों में डिफरेंस के लिए अब बस खाली तीन ही पॉइंट का डिफरेंस है। पहला क्या, ये मोर इलांगेटेड है और ये लेस इलांगेटेड है। यहाँ पर नैरो ल्यूमेन है, यहाँ पे कंपैरेटिवली वाइडर ल्यूमेन है, और यहाँ पे सिंपल पिट है और यहाँ पे बॉर्डर्ड पिट है। तो थ्री पॉइंट, और लोकेशन की बात भी कर सकते हैं कि मेनली जो होते हैं कहाँ कहाँ होते हैं, फ्लोएम में होते हैं और पेरिसाइकिल में होते हैं। और यहाँ कहाँ पर हैं, ये मेनली क्या है, असल में ये क्या है, ये, ये यहाँ पे जाइलरी फाइबर हैं, जाइलम में पाए जाते हैं, और एक यहाँ पर पाए जाते हैं बास्ट फाइबर हैं, फ्लोएम में पाए जाते हैं और पेरिसाइकिल में पाए जाते हैं। तो इस तरह के कंपैरेटिव अकाउंट हमारे पास अगर रहे हैं तो हम बातों को आसानी से बता पाएंगे। बोलिए भाई, जो लोग प्रेजेंट टाइम में लाइव क्लास देख रहे हैं बताइए, कॉन्सेप्ट बन गया? अलग-अलग कलर से हमने लिख दिया है, अब आप अंतर भी कर पाएंगे, डिफरेंस भी आप कर पाएंगे कि जो, अब देखिए खाली बस फाइबर पढ़ लेना इससे काम नहीं चलेगा, उसके अंदर थोड़ा घुसिए कि फाइबर को टाइपिफाई करिए, क्लासिफाई करिए। अभी एक बेसिस है, अगली बेसिस यानी कि लोकेशन के बेसिस पर अभी हम बात करने वाले हैं। अभी तो क्या रहा, स्ट्रक्चर के बेसिस पर हमने ये टाइप किया है, तो इसमें कोई डाउट तो नहीं है ना, बड़ा आसान सा है। अब देखो भाई पॉइंट थोड़ा समझना भी है, याद भी करना है। पिट याद, देखो पिट समझना था हमने बता दिया आपको, पिट याद रखिएगा। सेकेंडरी वाल यहीं से शुरू होती है, सेकेंडरी वाल जो होती है, हालांकि जब हम लोग कोलेनकाइमा पढ़े थे तो वहां पर भी सेकेंडरी थिकनिंग वर्ड आया था, कहाँ कहाँ पे, एंड्स पे और कॉर्नर पे, लेकिन यहाँ पे पूरा का पूरा ओवरऑल पूरे सेल में यहाँ पे सेकेंडरी थिकनिंग होती है, है ना, तो याद रखिएगा। कोलेनकाइमा में ऊपर सेल वॉल के ऊपर डिपॉजिट हो रहा था, यहाँ देख रहे हैं कि जो प्राइमरी सेल वॉल के अंदर साइटोप्लाज्मिक साइड में यहाँ पे डिपॉजिशन होता है, सब डिफरेंसेस होते हैं। तो समझने की बात है, थोड़ा समझने प्रयास करिए आप लोग। बोलिए कोई डाउट, कोई क्वेश्चन आपका है इस पर? फाइबर इसलिए भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हम लोग जाइलम पढ़ेंगे तो जाइलम में जाइलम फाइबर या वुड फाइबर वर्ड आएगा, है ना। ये जाइलम या वुड फाइबर यही वाले फाइबर तो होंगे जिसको हम ट्रेकिडियल फाइबर कह रहे हैं, आगे चल के हम लोग इंट्राजाइलरी फाइबर इसी को कहेंगे, वो सब यही वाले तो हैं। यही सारे पॉइंट आप वहां पे कर दीजिएगा।
तो वहाँ पे खाली हेडिंग डाल के ही काम चल जाएगा। बस वहाँ पे क्या लिखा आपने, वुड फाइबर, वुड या वुड फाइबर लिखा है, जाइलम फाइबर लिखा, उसमें कुछ एक लाइन नहीं समझना है, बस इतनी सी बात, यही वाला है वो ट्रेकिडियल या जो जाइलरी फाइबर हम लिखेंगे यही फाइबर वहाँ पर होगा। तो जाइलम में प्रेजेंट होने के नाते उसको हम जाइलम फाइबर या वुड फाइबर कहेंगे, ठीक है ना। इस तरह से फ्लोएम फाइबर की जब हम बात करेंगे, वहाँ पर पढ़ेंगे, जब हम लोग वैस्कुलर टिश्यू पढ़ेंगे तो फ्लोएम फाइबर पढ़ते समय जो हमने देखी यहाँ पर, यहाँ पर हमने लिब्री फार्म फाइबर लिखा है ना, तो लिब्री फार्म फाइबर आप यहाँ दो जगह होते हैं, एक आप देख रहे हैं कि फ्लोएम फाइबर यानी बास्ट फाइबर होते हैं, तो यही जो फ्लोएम फाइबर का जो कैरेक्टर यहाँ पे लिखा गया है, ये सारा कैरेक्टर ही आपका हो जाएगा फ्लोएम फाइबर या बास्ट फाइबर का कैरेक्टर हो जाएगा। तो इस तरह से अगर आप इसको यहाँ पर पढ़ रहे हैं तो जाइलम और फ्लोएम पढ़ते समय आपका टाइम बच जाएगा, या यूँ कह लीजिए कि यहीं की सारी की सारी बात वहाँ पे काम आ जाएगी। तो इस तरह से सब्जेक्ट को, सब्जेक्ट में इंटर कोरिलेशंस होते हैं, उन्हीं इंटर कोरिलेशंस को अगर हम स्टैब्लिश करना सीख लें या उनको सब्जेक्ट को कोरिलेट करना अगर हम सीख जाएँ तो हमारा जो कंटेंट है वो कम हो जाता है और एक जगह की पढ़ी बात अगली जगह पे रिपीट हो जाती है, तो दोबारा हमको पढ़ना नहीं पड़ता है, ठीक है ना। तो अभी हमने क्या किया था, क्लासिफाई किया था on the basis of structure. अब हम क्लासिफाई करने जा रहे हैं किसको, इसी को, स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर को ही on the basis of position या लोकेशन। तो इसी को हम क्लासिफाई करेंगे, लेकिन इस बार हमारा लोकेशन बेसिस बदल जाएगा। तो अब हम फाइबर को ही या स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर को ही हम क्लासिफाई करेंगे on the basis of position या लोकेशन। फाइबर को हम क्लासिफाई करने चल रहे हैं ऑन the basis, इस बार बेसिस हमारा बदल जाएगा on the basis of position या लोकेशन। तो इस बार हमारा बेसिस बदल गया, यह है on the basis of location. On the basis of location हम इसको क्लासिफाई करने जा रहे हैं, लोकेशन, ठीक। इस बार जो पहला होगा, इस बार यही बताना है हमको कि जाइलम के अंदर है अथवा जाइलम के बाहर है, है ना। इंट्राजाइलरी अथवा एक्स्ट्राजाइलरी कहते हैं, इंट्राजाइलरी अथवा एक्स्ट्रा दो होते हैं। तो फर्स्ट हमारा हो जाएगा इंट्राजाइलरी, नाम सही लग रहा है इंट्राजाइलरी, तो नाम सही है, क्या है कि फाइबर्स फाउंड इनसाइड the, कहां पे, जाइलम, जाइलम के बेसिस पर, मतलब जाइलम के अंदर पाए जाएँगे। तो अभी अभी हम लोगों ने जो पढ़ा था ना, अभी हम जो ट्रैकिडियल फाइबर पढ़ा था, वो ट्रैकिडियल फाइबर ही वास्तव में इंट्राजाइलरी फाइबर है। वहां पे स्ट्रक्चर की बात कर रही थी, हो रही थी, वहां पर हम लोग लेंथ के बारे में बता रहे थे, वहां पर हम ल्यूमेन के ल्यूमेन के साइज के बारे में बता रहे थे, वहां पर हम पिट के टाइप के बारे में बता रहे थे, ये सब बोले वहां स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहे थे। यहाँ पर हम खाली लोकेशन के बारे में बात करेंगे कि फाइबर कहाँ पर प्रेजेंट है। याद रखिए वहां पर हमने कहा था ना कि जो बास्ट फाइबर होते हैं या लिब्रीफॉर्म फाइबर होते हैं वो कहाँ पर, वो क्या बताया था, उनकी लंबाई अधिक होती है। फिर हमने कहा था कि जो ट्रेकिडियल फाइबर उनकी लंबाई अधिक होती है। लिब्रीफॉर्म फाइबर, देखिए सारे पॉइंट आए हैं अभी, अभी कहीं गए नहीं, देख लीजिए आप। यहाँ पे, यहाँ पे हम स्ट्रक्चर को हाईलाइट किए थे। यहाँ देखिए कहा गया था कि यहाँ पर ल्यूमेन नैरो होता है, यहाँ पर नैरो ल्यूमेन इनका नैरो होता है, यहाँ कह रहे हैं वाइडर ल्यूमेन होता है, यहाँ बोल रहे हैं सिंपल पिट होता है, यहाँ पर बॉर्डर्ड पिट होता है, यहाँ पे मोर इलांगेटेड है, यहाँ पर लेस इलांगेटेड है, इसका कहा गया था ना। यानी यहाँ स्ट्रक्चर की बात की गई थी। आगे हम जो बात आपसे कर रहे हैं वो हम स्ट्रक्चर की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर आपसे लोकेशन की बात आपसे कर रहे हैं। स्ट्रक्चर की बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं, उसे करने का आवश्यकता यहाँ पर नहीं है। तो इंट्राजाइलरी कहां पर होंगे? Found in, found inside the xylem, inside the, नाम ही है इंट्राजाइलरी, जाइलम में पाए जाएंगे, जाइलम के अंदर पाए जाएंगे। स्ट्रक्चर कैसी होगी सारी बात पहले ही हो चुकी है, ठीक है ना। और दूसरे वाले जो होते हैं, सेकंड वाले, ये इसको हम कहते हैं एक्स्ट्रा जाइलरी, एक्स्ट्रा जाइलरी, या इसी को हम लोग बास्ट फाइबर भी कहते हैं, बास्ट फाइबर। लेकिन याद रखिए बास्ट फाइबर असल में पूरा इंक्लूड नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि जो बास्ट, जिसको हम एक्स्ट्रा जाइलरी फाइबर कह रहे हैं ना, ये बास्ट मतलब तो फ्लोएम, फ्लोएम में तो होते ही होते हैं, फ्लोएम के अलावा ध्यान दीजिएगा ये जो होते हैं ये पेरिसाइकिल के अंदर भी होते हैं। तो बास्ट वर्ड यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन नहीं करता, बास्ट का मतलब होता है फ्लोएम, लेकिन खाली फ्लोएम नहीं होते, कहाँ कहाँ होते हैं ये फ्लोएम के साथ साथ पेरिसाइकिल में भी पाए जाते हैं। तो इनके लिए मैं क्या लिख सकता हूं कि फाउंड इनसाइड the, देखिए एक्स्ट्रा जाइलरी, जाइलम के बाहर, और आगे कह रहे हैं बास्ट फाइबर, तो बास्ट का मतलब फ्लोएम होता है, तो खाली फ्लोएम नहीं, यानी ये जो वर्ड है यहाँ पे लेस इंफॉर्मेटिव है, तो हम यहाँ पे फाउंड इन क्या लिखेंगे, दोनों लिखेंगे। फाउंड इन कहाँ कहाँ, एक तो फ्लोएम भी बास्ट है तो फ्लोएम लिखेंगे लिखेंगे, inside the phloem, inside the phloem, phloem के अंदर भी पाए जाएंगे। और दूसरी बात कहाँ पाए जाएंगे, ये पेरीसाइकिल में ही पाए जाते हैं, इन पेरीसाइकिल। तो इसलिए बास्ट फाइबर कहना गलत तो नहीं कहेंगे, लेकिन कम से कम क्या है, इनसफिशियंट है, क्योंकि फ्लोएम के बाहर भी पाए जाते हैं, यानी कि पेरीसाइकिल में भी ये पाए जाते हैं। और पेरीसाइकिल वालों को हमने बताया था क्या कहते हैं, पेरीवैस्कुलर फाइबर, इसको हम लोग पेरी वैस्कुलर फाइबर इसको हम कहते हैं। ध्यान दीजिए, मैं यहाँ स्ट्रक्चर की कोई बात नहीं कर रहा, स्ट्रक्चर की सारी की सारी बातें इसके पहले वाले में हम कह चुक कर चुके हैं, क्योंकि जब हम फाइबर को क्लासीफाई कर रहे थे ऑन the basis of क्या स्ट्रक्चर, तो वहां पे हमने दो, दो टाइप में डिवाइड किया था, एक लिब्रीफॉर्म फाइबर और एक था हम लोग का ट्रेकिडियल फाइबर। वहां पे स्ट्रक्चर की सारी बातें हो चुकी हैं। यहाँ पर क्या है, बेसिस ही हमारा क्या है, on the basis of location, खाली लोकेशन की बात आपको करनी है, करेक्ट आप स्ट्रक्चर की बात नहीं करनी है, स्ट्रक्चर पहले से ही हो चुका है, ठीक है ना। इसी प्रकार से आप जानते हैं लोकेशन के बेसिस पर ही दो दो और भी टाइप होते हैं। एक होता है सर्वे, इसको हम सरफेस फाइबर कहते हैं, सरफेस फाइबर। तो ये सरफेस फाइबर भी बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है, ध्यान दीजिएगा जैसा सरफेस, वो भी लोकेशन के बेसिस पर ही है सरफेस फाइबर। अब जो सरफेस फाइबर हैं, ये सारे फाइबर आप लोग खुद देखे हैं, मैं बता रहा हूं example. Seed surface fibre, seed के सरफेस पर पाए जाएंगे, सीड सरफेस फाइबर हो जाएंगे। और दूसरा हो जाएगा हम लोगों का fruit surface fibre, fruit, fruit surface fibre, ठीक। याद करिए कोकोनट, नारियल, एलमंड, है ना, तो चाहे बादाम की बात करिए, चाहे नारियल की बात करिए, चाहे अखरोट की बात करिए, याद करिए ये सब के सब फ्रूट जब पढ़े तो वहां पर पढ़ाया जाएगा आपको, आप पढ़े भी होंगे, जिसको ड्रूप कहते हैं, ड्रूप, ठीक। या मैंगो की बात कर लीजिए, मैंगो, तो मैंगो हो, मैंगो का फ्रूट भी आप जानते हैं ड्रूप फ्रूट होता है, और कोकोनट का भी होता है। तो कोकोनट में आप जानते हैं, कोकोनट में जो उसका सबसे ऊपर का पार्ट जो बहुत ही थिन और मेम्ब्रेनस होता है, आप जानते हैं फ्रूट वाल में तीन लेयर होती है ना, सबसे बाहरी लेयर को हम कहते हैं ईपीकार्प। खाली नाम सुन लीजिए, बाकी तो हम दिल में फ्रूट को पढ़ने वाले हैं, फ्रूट से क्वेश्चन हर साल मिलता है क्या दो क्वेश्चन, तो उसको कैजुअली नहीं लेंगे, डिटेल में उस पर बात हम करेंगे। अभी याद रखिए फ्रूट वाल को हम कहते हैं पेरिकार्प, है ना, फ्रूट वाल को बोलते हैं पेरिकार्प। अब उसके तीन पार्ट, सबसे बाहर की जो लेयर है, ठीक है, जैसे चलो आम की बात करिए, आम मैंगो में साफ साफ दिखता है, सबसे बाहर जो छिलका है रिंड, छिलका वो क्या है ईपीकार्प। जो उसका गूदेदार भाग है जो हम खाते हैं वो क्या हो गया मीजोकार्प हो गया। और सबसे अंदर का जो गुठली है हार्ड एंड स्टोनी, वो है एंडोकार्प। तो तीन लेयर हो गई ना, छिलका, बीच का गुदेदार भाग और नीचे की गुठली। तो सबसे बाहर वाला ईपीकार्प, बीच वाला मीजोकार्प और उसके अंदर वाला एंडोकार्प हो गए। ये तीनों मिलकर बनाती है फ्रूट वाल यानी कि पेरिकार्प, है ना। तो याद रखिए जो इस, इस फ्रूट को हम ड्रूप फ्रूट कहते हैं। तो ड्रूप फ्रूट में याद रखिएगा कि जो जो कोकोनट है, जो एलमंड है, याद रखिएगा, वहां क्या मिलता है कि उसके सबसे, नारियल सब लोगों ने देखा है, तो उसका सबसे बाहरी लेयर क्या होती है, वो थिन मेम्ब्रेनस, बहुत पतली होती है, वो इपीकार्प होती है। और उसके नीचे का जो मीजोकार्प है वो देखिए फाइब्रस होता है। आप जानते हैं ना कि उसकी हम लोग मैट्स बनती हैं, रस्सियां, रोप बनती हैं, तो फाइब्रस होता है, याद रखिएगा। और उसको हम लोग क्वायर कहते हैं ना, क्वायर है ना, याद रखिए। तो फाइब्रस जो, जो होता है वो कहां से मिलता है, फ्रॉम ये जो ड्रुप फ्रूट्स हैं वहां से मिलता है, from mesocarp, mesocarp of drupe, D R U P, drupe fruit, fruits आप कम से कम कोकोनट याद रखिए, कोकोनट और एलमंड यहां से मिलता है। ऐसे हम कहते हैं क्या, इसको हम लोग क्वायर कहते हैं ना, इसको हम लोग, इसको हम लोग क्वायर कहते हैं, C O I R, coir, coir कहते हैं इसको, ठीक है ना। तो ये जो होते हैं,
मम्मी दिखाने चले मम्मी पूछ रहे हैं जाएंगे साथ में।
तो चलते हैं, तो इसको हम लोग क्वायर कहते हैं। तो इस तरह से जो ड्रुप फ्रूट्स हैं एलमंड का, कोकोनट का, वहां पर एक क्वायर होता है, वही फाइबर होता है, वो भी कैसा है, सरफेस फाइबर है। तो ये सब के सब क्या है, फ्रूट के सरफेस फाइबर्स हैं। सीड का सरफेस फाइबर भी आप जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये। और ये कहाँ आप देखते हैं, सबसे आपने इंपॉर्टेंट क्या देखा होगा, कॉटन में। कॉटन, जो कॉटन होता है आप जानते हैं वो सीड सरफेस फाइबर होता है, है ना। अच्छा, कॉटन, एक बात और ध्यान दीजिएगा कि जो ये क्वायर होता है, क्वायर, तो क्वायर जो होता है ये लिग्निफाइड है, ये लिग्निफाइड फाइबर होता है। जो ये क्वायर है ये एक ऐसा है, लिग्निफाइड है, ये लिग्निफाइड है। और लिग्निफाइड फाइबर को ट्रू फाइबर कहा जाता है। तो लिग्निफाइड फाइबर को हम यहाँ पे ट्रू फाइबर कहने जा रहे हैं, ट्रू फाइबर इसको कहा जाता है, ये ट्रू फाइबर है। जबकि जो कॉटन होता है, याद रखिएगा, कॉटन जो होता है ये 100% प्योर सेलुलोज होता है, ये लिग्निफाइड नहीं होता है। तो कॉटन होता है क्या होता है, ये होता है नॉन लिग्निफाइड, नॉन लिग्निफाइड होता है। और याद रखिएगा ये इसको हम लोग फॉल्स फाइबर कहते हैं, फॉल्स, ये फॉल्स फाइबर होता है। याद रखिए वास्तव में क्या होता है, ये सेलुलोज होता है, ये ये सेलुलोजिक होता है, सेलुलोज का बना होता है। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि पोजीशन के बेसिस पर भी हमने दो बता दिया, एक हम लोग का था क्या, इंट्राजाइलरी, और एक था एक्स्ट्राजाइलरी। एक और आपने कह दिया यहाँ पर, यहाँ क्या था, यहाँ पे सरफेस फाइबर भी, ये भी लोकेशन की बेसिस है, तो सीड के सरफेस पर है कि फ्रूट के सरफेस पर है, ये सारी बात देखते हैं। कॉटन आप सब लोग देखे हैं, कॉटन जो होता है उसमें सीड के सरफेस से फाइबर निकलता है। और याद रखिएगा ये लिग्निफाइड नहीं होता है। हम फाइबर के कैरेक्टर में इस पॉइंट को बार बार बोल रहे थे, लिग्निफाइड लिग्निफाइड लिग्निफाइड, लेकिन यहाँ लिग्निफिकेशन नहीं होता, याद रखिएगा। इस, इसी मामले में स्पेशल है। तो जहां पर आपको जनरल से हट के बात मिले, जहां पे स्पेशल मिले, जहां पे कुछ एक्सेप्शन मिले, वो हमारे क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ध्यान दीजिएगा कैसा है, नॉन लिग्निफाइड है, इसलिए यहाँ पर ये क्या होता है, फॉल्स फाइबर कहलाता है और ये सेलुलोजिक होता है, ठीक है ना। और ये यहाँ सब जो क्वायर होता है, जो एलिमेंट से प्राप्त है, सब सब क्या है, ये सब लिग्निफाइड हैं, है ना, ये सब लिग्निफाइड हैं और ये सब क्या है, ये सब ट्रू फाइबर हैं, ठीक है। तो फाइबर के बारे में इतनी सी बात हमने कहा, थोड़ा सा और आगे हम बात करेंगे फाइबर के बारे में, थोड़ा इसका असल में इसका इकोनॉमिक बॉटनी में भी हम इसको पढ़ते हैं फाइबर के बारे में, और थोड़ा देखा जाएगा। जैसे आप जानते हैं कि जूट होता है, पटसन होता है, ऐसे लाइनम जो अलसी वाली फ्लैक्स फाइबर, ये भी सब होते हैं, ये सब फाइबर भी होते हैं, यहाँ से भी हमको मिलता है। ऐसे सैक्रम ऑफिसिनेरम जो आप जानते हैं, ऐसे आ जाते हैं मूंजा, आप देखने सुना होगा आपने, तो मूंजा फाइबर जो होता है इंट्राजाइलरी फाइबर होता है, वो बड़ा हार्ड होता है और वो निटेबल, मतलब उसको धागे के रूप में नहीं बुना जा सकता उसको, ठीक। तो थोड़ा सा इकोनॉमिकल, इकोनॉमिक बैकग्राउंड के बेसिस पर या इकोनॉमिकल बेसिस पर भी आगे हम देखा जाए, देखेंगे थोड़ा सा और बात करेंगे आगे चल के कि वहाँ पे जो इंट्राजाइलरी फाइबर जो होते हैं वो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं और वो कोर्स होते हैं, बड़े रफ होते हैं, वो निटेबल मतलब उनको धागे के रूप में बुना नहीं जा सकता। लेकिन जो बास्ट फाइबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, हाईली निटेबल फाइबर होते हैं। जो, जो यहाँ पर जो, जो पेरीवेस्कुलर फाइबर होते हैं, जिनको हमने कहा था कि कहाँ से मिलते हैं, ये मिलते हैं हम लोगों को पेरीसाइकिल से, वो भी बड़े सॉफ्ट फाइबर्स होते हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा इन पर थोड़ा सा बात बच जाती है। हालांकि अगर यहाँ पर छोड़ भी देंगे तो हम आगे चल के इकोनॉमिक बॉटनी में उसको हम लोग कर लेंगे, हम लोग को फाइबर वहाँ भी पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पर पढ़े रहेंगे तो वहाँ पर आपका टाइम बच जाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, मैं आपसे क्या बता दूं कि थोड़ा सा मैं पीछे अगर आपको ले जाऊं, इंट्राजाइलरी एक्स्ट्राजाइलरी, तो जो इंट्राजाइलरी फाइबर होते हैं वो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। जैसे मोजा आप जानते हैं ना, मोजा के भी तो हम डलिया वगैरह क्या क्या बनता है, तो जो हार्ड होते हैं उनको निट, उनकी निटिंग यानी बुनाई नहीं की जा सकती। हालांकि डलिया बुनी जाती है लेकिन कपड़े नहीं बन सकते। लेकिन जो बास्ट फाइबर होते हैं, चाहे आपका जूट में हो, चाहे आपका पटुआ होता है उसमें हो, ठीक है ना, चाहे आप जानते हैं कि जो हेम्प होती है उसमें होते हो, आप जानते होती हैं, है ना, ये सब होते हैं। या पेरिसाइकिल वाले जो फाइबर होते हैं, जैसे फ्लेक्स फाइबर आपका हो गया, ये सब के सब जो होते हैं क्या होते हैं, बड़े सॉफ्ट होते हैं, इनकी निटिंग, इनकी बुनाई हो सकती है। और जो फाइबर सॉफ्ट होते हैं, जिनकी बुनाई हो, जो निटेबल होते हैं, वो कमर्शियली ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उनके कपड़े बनते हैं ना, उनके कपड़े बनते हैं, तो थोड़ा से भी नाम याद रखिएगा कि बास्ट फाइबर और जो पेरीवेस्कुलर फाइबर होते हैं क्या होते हैं, सॉफ्ट फाइबर होते हैं, है ना, सॉफ्ट होते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं, निटेबल, उनको बुना जा सकता है, कपड़े बुने जा सकते हैं, इसलिए कमर्शियली ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और जो इंट्राजाइलरी फाइबर होते हैं वो जो होते हैं हार्ड होते हैं, जैसे मूज याद रखिए, हार्ड होते हैं, उनकी निटिंग नहीं हो सकती है, इसलिए वो कमर्शियली कम इंपॉर्टेंट होते हैं। हमने बता दिया आपको, बातें लिखा नहीं, बता दिया ही है। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने आज क्या पढ़ लिया, हमने SCLERENCHYMA सेल का जनरल फीचर पढ़ लिया, फिर उसको हमने क्लासीफाई किया, क्लासिफिकेशन का हमने बेसिस बताया कि पहले जो होते हैं वो दो प्रकार के, दो टाइप में बांटे गए थे। एक को हमने कहा था स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर, एक को कहा था हमने स्क्लेरिड सेल्स। फिर फाइबर को आगे हम आगे बढ़ाए पूरा, और फाइबर को हमने कई ग्राउंड पे क्लासीफाई करके आपको दिखाया है। तो इस तरह से SCLERENCHYMA सेल में स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर हमने आज कंप्लीट किया। अगले क्लास में हम लोग स्टोन सेल, सॉरी हम लोग स्क्लेरिड्स जिसको कहते हैं, पांच तरह के स्क्लेरिड्स या स्क्लेरोटिक सेल्स होती हैं, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। उनके शेप के बेसिस पर वहां से उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है। तो आज हम क्लास को यहीं पर रोकेंगे। अगली क्लास में हम क्या करेंगे, स्क्लेरिड्स या स्क्लेरोटिक सेल्स, जो SCLERENCHYMA सेल का ही एक टाइप होता है, उसको पढ़ेंगे, वहां से क्वेश्चन हमको मिलता है। I hope कि चीजें आपके लिए बेनिफिशियल हो रही होंगी। आप मेरे पढ़ाने के पैटर्न को देख पा रहे होंगे कि मैं थोड़ा सा प्रयास करता हूं चीजों को एक्सप्लेन किया जाए। देखिए, खाली बस मैटर की बात है, कंटेंट की बात है, तो हर जगह उपलब्ध है, कोई बुक अच्छी बुक ले मिल जाएगा आपको, तमाम चीजें मार्केट में अवेलेबल हैं। मेरा प्रयास रहता है कोई भी टेक्निकल टर्म है उसको समझाया जाए। समझने से बातें आप जानते हैं इंटरेस्टिंग और ईजी दोनों हो जाती हैं, और जब बात हम समझ जाते हैं तो उसका रिटेंशन, उसको लंबे समय तक याद रहना आसान हो जाता है। ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो मेरा प्रयास यही रहेगा कि कोई डाउट आपका न बचे, अगर होगा तो आप बताएंगे, उसको हम जरूर देखेंगे। तो बस इसी के साथ आज की क्लास यहीं पे हम रोकते हैं। Thanks to all of you, और अगले क्लास में इसका जो रिमेनिंग पार्ट है हम लोग पूरा करेंगे।